ये जो एग्रेसिव अंदाज है, मुझे लगता है कि इसकी ज़रूरत थी। मुझे अगर चुनाव के पहले ही उन्होंने थोड़ा सा दूसरे ढंग से काम किया होता, फ्री हैंड नहीं दिया होता हुड्डास को, तो शायद तस्वीर बदली हुई होती। चाहूँगा।
सुरजेवाला जी, सुरजेवाला अलग एक रास्ता चल रहे थे, शैलजा एक अलग रास्ते पे थी और हुड्डा तो पूरा कमान ही संभाले बैठे थे कि अजी मैं ले आऊँगा।
गुटबाजी और उसके बाद एक और रीजन आता है जिसमें कि आप अलायंस पार्टनर को अकोमोडेट नहीं कर रहे हैं।
Rahul Gandhi के तेवर बदल रहे हैं। वो अब जो उनका एग्रेसिव अंदाज है ना, जो सदन में दिखता है, वो अब अपने पार्टी के नेताओं पर भी दिखने लगा है। हरियाणा चुनाव का असर बहुत तेजी से हो रहा है, तभी उन्होंने सीधे सीधे अपने पार्टी नेताओं को कह दिया कि सभी ने अपने लिए काम किया, पार्टी हित के लिए कभी इस किसी ने भी काम नहीं किया। आज हरियाणा विधानसभा चुनाव की बैठक हुई और वो बैठक राष्ट्रीय अध्यक्ष, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के घर पे हुई, जहाँ पे सारे पार्टी के नेता मौजूद थे, सिर्फ हुड्डा और उदय भान जी को छोड़कर। आपको क्या लग रहा है अरुण जी कि ये जो एग्रेसिव अंदाज है और जिस तरह से अब Rahul Gandhi अपने पार्टी पर भी अब कमान पूरी तरह से लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्या ये बदलाव उनको और आगे की तरफ ले जाएगा?
देखिए पूजा जी, ये जो एग्रेसिव अंदाज है, मुझे लगता है कि इसकी ज़रूरत थी। मुझे अगर चुनाव के पहले ही उन्होंने थोड़ा सा दूसरे ढंग से काम किया होता, फ्री हैंड नहीं दिया होता हुड्डास को, तो शायद तस्वीर बदली हुई होती। क्योंकि आपने देखा कि चुनाव हारने के बाद कई नेताओं ने, जो कांग्रेस के नेताओं ने पूरी तरह से खुले तौर पे कह दिया कि हुड्डा कांग्रेस लड़ रही थी, ये कांग्रेस पार्टी चुनाव नहीं लड़ रही थी। तो उसमें उसमें जाहिर सी बात है, बिल्कुल साफ संदेश लोगों ने दिया कि हम लोग हारे हैं तो हुड्डा की वजह से हारे हैं। क्योंकि जिस ढंग से कहा जा रहा था, रिपोर्ट्स भी आ रही थी कि हुड्डा साहब ने एक कॉन्फिडेंस दिलाया था कि जिस तरह से हम लोगों ने BJP को जो है आधे पे कर दिया, आधा कर दिया है लोकसभा चुनाव के दौरान, असेंबली में हम लोग साफ कर देंगे, तो वो कॉन्फिडेंस नहीं था, वो ओवर कॉन्फिडेंस हो गया।
लोकसभा चुनाव के दौरान, हम्म।
इसी वजह से उन्होंने किसी को अकोमोडेट नहीं किया, किसी को एक तरह से घुसने नहीं दिया, अपनी स्ट्रेटजी का पार्ट नहीं होने दिया। ये ये सब चीज़ें जो जिसकी वजह से पार्टी को नुकसान, कांग्रेस पार्टी को नुकसान झेलना पड़ा। लेकिन मैं एक बात और कहना चाहूँगा Rahul Gandhi को कि Rahul Gandhi को कुछ दूसरे ढंग से काम करना चाहिए। तो लोकसभा में उन्होंने जिस तरह से काम किया था पार्टी के हित में, उसके बाद जो है जब ये हरियाणा का चुनाव अनाउंस हुआ था सितंबर के महीने में, आपने देखा होगा चार दिन वो यूएस के ट्रिप पे चले गए थे।
जी जी। हम्म।
तो यूएस की ट्रिप पे जिस समय क्रूशल टाइम था, उस समय उनका यूएस का ट्रिप पे भी जाना एक तरह से देखा जाए कि
हम्म। लेकिन ये भाजपा वालों ने आवाज नहीं उठाई है, ये आप उठा रहे हैं अरुण जी।
नहीं नहीं नहीं, भाजपा की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मेरा एक ऑब्जर्वेशन है कि उनको उसी समय से जो है ज़्यादा यूएस में कंपेन रादर जो जो पॉलिटिकल कंपेन कह दीजिए, जिसकी वजह से हम लोग उनका वहाँ भी उनका ही कॉन्फिडेंस दिख रहा था, वो भी ओवर कॉन्फिडेंट दिख रहे थे लोकसभा की विक्ट्री की बाद में।
जी। अगर आपको याद हो तो वो हरियाणा की किसी फैमिली के पास भी गए थे जिनका बच्चा अ, कह रहा था मेरे पापा को वापस ले आओ, ऐसा भी कुछ हुआ, यूएस से लौट के आए, तो ये सारी चीजें।
तो तो मैंने कहा ना कि वो उस समय जो है, जिस समय उनको दूसरे ढंग से, वो बहुत क्रूशल टाइम था, एक हफ्ता जो था वो बहुत क्रूशल टाइम था, जिस समय मुझे लगता है कि उनको उसी समय से कमान ले लेनी चाहिए थी और वो थोड़ा देर से चुनाव प्रचार में भी गए, ये भी कहा जा सकता है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो Rahul Gandhi को भी दूसरे ढंग से सोचना पड़ेगा, क्योंकि आप ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जहां आप, आप उस पार्टी से लड़ रहे हैं जो पॉलिटिकली जिसके टॉप लीडरशिप जो है, कम से कम मैं टॉप दो लोगों की बात करूंगा जो लोग की ट्वेंटी फोर इंटू सेवन एक्टिव हैं, उनका, उनका पार्टी का अध्यक्ष इतना एक्टिव है, वो भी उसी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन एक्टिव है। प्लस उनके साथ में जो आप देखेंगे कि जो पीछे की तरफ से शैडो में जो है काम करने के लिए आरएसएस है, वीएचपी है, इस तरह के अनुषांगिक संगठन है जो कि लगातार आप देखेंगे कि हरियाणा के चुनाव में कहा जा रहा है, रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि आरएसएस ने बहुत साइलेंटली काम किया। और दूसरी बात, एक मैं बड़ा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी और उनके बीच में जो सभाओं का रैलीज की बात करूँगा, तो कांग्रेस पार्टी ने सिर्फ प-, पचहत्तर रैलीज की, BJP ने डेढ़ सौ तकरीबन रैलीज की। तो आप, आप ये डिफरेंस समझिए, डेढ़ सौ रैली करना और पचहत्तर रैली करना।
और और घर से घर तक जाना, ये कर रैलियां तो ये लोग भी कर रहे थे, अगर आपको याद हो जनवरी से।
जी, जी। नहीं, नहीं, मैंने न, नहीं, नहीं, मैं नंबर ऑफ जो इलेक्शन के दरमियान की जो मैं फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ, तो एक सौ पचास रैली करना BJP के नेताओं के द्वारा और इनकी पचहत्तर रैली करना, उसमें आप देखिए आधा का अंतर आ जा रहा है।
जी जी जी। जी। हम्म।
तो इस, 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 इस एफर्ट को जो, जो, जो जिस तरह से उन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया, कांग्रेस पार्टी ने हंड्रेड परसेंट अपने तरीके से दिया, लेकिन एक, एक, वो एक जी।
नहीं नहीं, यहाँ पे तो मैं रोक दूं आपको। कांग्रेस पार्टी ने अपना जो हंड्रेड परसेंट दे रही थी वो अपने सीएम पद और अपनी लड़ाइयों में दे रही थी। ये नहीं कह सकते क्या हम कि सुरजेवाला सुरजेवाला जी, सुरजेवाला अलग एक रास्ता चल रहे थे, शैलजा एक अलग रास्ते पे थी, और हुड्डा तो पूरा कमान ही संभाले बैठे थे कि अजी मैं ले आऊंगा।
नहीं, मैं इतना कटाक्ष नहीं करना चाहूँगा। नहीं, तो इसीलिए मैंने कहा ना कि इसीलिए कि Rahul Gandhi का प्लस पहली मैंने कारणों की बात कही कि Rahul Gandhi उस समय क्रूशल टाइम पे जो यूएस टूर पे थे, और उसके बाद देखा जाए तो रैलियों की मैंने संख्या बताई, ये बहुत बड़ा कारण है, प्लस गुटबाजी जिसके बारे में आपने कहा, गुटबाजी तीसरा बहुत बड़ा रीजन है।
जी जी जी। जी। जी जी। हम्म।
गुटबाजी और उसके बाद एक और रीजन आता है जिसमें कि आप अलायंस पार्टनर को अकोमोडेट नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
उसी की वजह से आपने देखा कि तुरंत चुनाव का परिणाम आते ही सभी, सभी अपोजिशन, इवन, इवन आज आपने फिर से देखा रामगोपाल यादव ने एक स्टेटमेंट दे दिया कि हमने छः सीट बाईपोल में अनाउंस की है, लेकिन चार सीटों पर हम चर्चा करेंगे कांग्रेस के साथ में, क्योंकि हम गठबंधन धर्म का पालन करेंगे, उनको अकोमोडेट करेंगे। दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि शिवसेना के जो संजय राउत ने बोल दिया, इसी तरह से बहुत सारे जो India, India ब्लॉक के आम पा-, आम पार्टी ने कही दिया, आम पार्टी तो दिल्ली में अकेले चुनाव लड़ने जा रही है।
आप पार्टी ने भी ऐल- ऐलान कर दिया।
तो बस ये खींच है, क्योंकि लोकसभा इलेक्शन के बाद में जो है कांग्रेस पार्टी बहुत शक्तिशाली दिख रही थी, उस समय लोगों ने उस तरह से एग्रेसिव तरीके से इनसे नेगोशिएट नहीं किया।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इस समय जब कांग्रेस जो है अपनी अपनी ही स्ट्रेटजी से हार गई है तो उस, मतलब कहा जा रहा है कि वो जीता हुआ इलेक्शन था।
हम्म। हम्म।
जीते हुए इलेक्शन को जो है आपने लोगों के साथ में जो एडजस्ट न करके आपने जो है एक तरह से प्लेटर पे उनको दे दिया, जीत दे दी। तो ये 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 बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इस समय एक एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी कांग्रेस के पास में।
हम्म।
दो दो टेन्योर की यानी दस साल का एंटी इनकम्बेंसी Haryana के सरकार के साथ में थे।
और जबकि कहा जा रहा था कि किसान, पहलवान और जवान ये सारे के सारे कांग्रेस भाजपा से बिल्कुल ही अलग हो चुके हैं या फिर वो लोग गुस्से में हैं, लेकिन ये
ये नैरेटिव बना, लेकिन नैरेटिव फ्लॉप कर दिया उसको जो है। आपने देखा कि BJP ने जो है उस नैरेटिव को ही पूरा फ्लॉप कर दिया। आपके आपका नैरेटिव जो बन रहा था किसान, पहलवान और जवान की बात, तीनों को उन्होंने फ्लॉप कर दिया और और वो नॉन इशू हो गया।
हम्म हम्म। हम्म।
किसान बहुत बड़ा मुद्दा था, हमेशा से भारतीय राजनीति में किसानों का जो है बहुत बड़ा जो एक तरह से देखा जाए कंट्रीब्यूशन रहा है किसी पार्टी के प्रोस्पेक्ट को बनाने या बिगाड़ने में, वो भी आप पूरी तरह से नहीं भुना पाए।
हम्म।
तो कांग्रेस को मंथन करने की ज़रूरत है।
हम्म।
उसमें दो तीन लोगों की बात मैं कहूँगा, वेणुगोपाल जो जो Rahul Gandhi के सबसे करीबी लोगों में से हैं, माकन साहब देख रहे थे, तो इन लोगों के पास उत्तर भारत कम से कम Haryana में इनका इनकी पॉपुलैरिटी नहीं है, वहाँ पर ग्रास रूट लेवल पे उनकी पहुँच भी नहीं है।
जी जी। हम्म।
तो Rahul Gandhi को जो जो उनके इर्द गिर्द की जो लीडरशिप है उसमें ग्रास रूट लीडरशिप को जो है ज़्यादा से ज़्यादा मौका देना होगा, जो कि वहाँ के लोकल लोगों की नब्ज़ पहचान सके, वो वो पार्टी हित में काम करें। मैं मैं मानता हूँ कि हुड्डा साहब वहाँ के ग्रास रूट लीडर भी हैं, लेकिन उन्होंने जो जिस तरह से अपने ढंग से काम किया वो पार्टी के हित में नहीं हुआ।
हम्म।
और शैलजा से जैसी जो बड़ी नेता थी वो किनारे हो गई, नेगलेक्टेड फील कर रही थी, जबकि उनका जनाधार वहाँ पर है।
जी। हम्म। हम्म।
वो वही वही वो सत्रह से बीस सीट है कहा जाता है, तो वहाँ वहाँ वो जनाधार बहुत क्रूशल था।
सत्रह सत्रह सीटें। हम्म हम्म।
दलित वोट बैंक जो है कांग्रेस के लिए बहुत क्रूशल था, वही वोट बैंक जो है उनके साथ नहीं आ पाया, शायद इस वजह से भी जो है आप आप देखेंगे कि उनके पार्टी के प्रेसिडेंट उदय भान, जो कि तो उदय भान जो है उनकी पार्टी के प्रेसिडेंट है, स्टेट प्रेसिडेंट, वो भी हार गए, वो बहुत कम मार्जिन से हारे लेकिन हार गए।
हम्म वो भी आज मीटिंग में नहीं आए। हम्म। जी।
तो इस तरह की क्रूशल सीटों की मैं बात करूंगा कि जो संगठन में संगठन में कमजोरियों को पहचानने के लिए अब मात मंथन हो रहा हो रहा है, लेकिन वो पाँच साल के लिए बाजी आपके हाथ से निकल गई। पाँच साल बाद क्या सिनारियो होगा एक अलग बात है, पाँच साल में बहुत सारी चीज़ें बदल जाएंगी, लेकिन
हम्म। और इसका फर्क आपके आगामी चुनावों पे भी पड़ेगा और जो कि सामने सामने दिख रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र का चुनाव बस बस होने होने को है, कभी भी डेट अनाउंस हो सकती है।
जी जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपके जी जी जी।
झारखंड का चुनाव है, उसका दिल्ली में तो देखिए उस उनको अब सिरे से या तो आप पार्टी वालों को सीधे सीधे मनाना पड़ेगा और नहीं तो फिर जिस तरह से चल रहा है
नहीं, अब उनको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आम आदमी की पार्टी की शर्तों पे अब आपको काम करना पड़ेगा।
काम करना पड़ेगा।
जिस तरह से आपने जो उत्तर प्रदेश के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से कहा उस तरह से आपने एडजस्ट किया।
जी।
अब इस बार बाई इलेक्शन में भी जो 10 सीट पे होना है वहाँ पर समाजवादी पार्टी आपको एकोमोडेट करेगी, वो अपने टर्म पे एकोमोडेट करेगी।
हम्म।
पहले आप जैसे मैं एक क्रूशल सीट बताऊं, फूलपुर की सीट थी इलाहाबाद के पास, उस पर कांग्रेस का दावा प्रबल था, लेकिन उन्होंने उस पर कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिया है, तो उस पर अब वो अकोमोडेट नहीं करेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
अब, अब, अब वेस्टर्न यूपी की कुछ सीट्स बची हैं, उस पर अकोमोडेट कर सकते हैं आपको, वो शायद आपके लिए उतना प्रभावशाली ना हो कांग्रेस पार्टी के लिए।
हम्म।
तो वही मैं कह रहा हूँ कि अब स्ट्रेटेजी चेंज हो गई है पॉइंट ऑफ व्यू में, मतलब लोगों का जो, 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 जो प्रोसेस था वो, वो, वो सोचने का तरीका बदल गया है बाकी जो अपोजिशन की पार्टीज हैं। तो अब इस समय कांग्रेस के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया है।
हम्म।
महाराष्ट्र की राजनीति में जो है आपको उस तरह से आपको इस समय दूसरे ढंग से स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ेगी। ये सब बहुत सारे क्रूशल चीज़ें हैं जो कि जिनके बारे में रीथिंक करना पड़ेगा।
नहीं। और ये जो आ, समीक्षा के बाद ये जो फैक्ट फाइंडिंग टीम का गठन किया गया,
ये सब रूटीन एक्सरसाइज है, फेस सेविंग एक्सरसाइज है, इनका कोई बहुत बड़ा मतलब है नहीं जब तक वो अगले चुनाव में आपकी कंक्रीट स्ट्रेटजी दिखे ना, आप जीते ना।
हाँ। हाँ, लेकिन अशोक गहलोत जी जो राजस्थान के पूर्व सीएम हैं, उन्होंने कहा है कि इस हार को गंभीरता से लिया जा रहा है और उन लोगों ने सभी ने ऐसा मुझे बहुत बार लग रहा है कि एग्जिट पोल को बड़ी संजीदगी से ले लिया था, उन्होंने सोच लिया था कि जी ये सही हो जाएगा और उसके बाद उन्होंने ईवीएम को छोड़ के, ईवीएम पे तो जो भरोसा नहीं है, जब जब पार्टी हारती है तो ईवीएम पे ठीकरा फोड़ देती है, उसके बाद ये चुनाव आयोग तक भी पहुंच गए।
जी।
लेकिन आपको क्या लगता है कि अब जब अशोक गहलोत बोल रहे हैं कि इस हार को गंभीरता से लिया जा रहा है क्योंकि मीडिया, वहाँ की जनता एक स्वर में कह रही थी कि सरकार कांग्रेस की बनने जा रही है, ऐसे में इस तरह का रिजल्ट वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही है पार्टी, लेकिन उन्होंने राजस्थान में खुद जिस तरह से सचिन पायलट को साइड किया था, क्या आपको लगता है कि वो ये सारी चीज़ों पे भी अब राहुल गांधी और ये जो सीनियर मोस्ट नेता हैं उनको यंगस्टर्स को आगे आने देना चाहिए?
देखिए, ये तो बात है ही है। आपने देखा होगा कि लोकसभा में जो लोकसभा और राजस्थान में जब चुनाव हारे थे तो उस समय भी मैं कहूँगा कि गहलोत साहब को इनडायरेक्टली जो है राहुल गांधी ने एक तरह से कहा था कि अपने पारिवारिक हितों से ऊपर होके, इस तरह का स्टेटमेंट उन्होंने उस समय भी दिया था, लेकिन वो एक्ट उस पर नहीं कर पाए थे।
जी। हम्म, हम्म।
एक्ट, एक्ट इसलिए नहीं कर पाए थे क्योंकि वो ज़्यादा पावरफुल थे गहलोत साहब जो है राजस्थान की राजनीति में। उस समय आपको याद होगा कि दिसंबर में 4 स्टेट में इलेक्शन हुए थे, असेंबली पोल हुए थे, जिसमें कि राजस्थान था, मध्य प्रदेश था, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना।
हम्म।
तो उस समय भी इसी तरह के एग्जिट पोल पे कांग्रेस पार्टी बहुत उत्साहित थी। देखिए, राजनीति में ये नहीं होगा कि अगर, अगर आपके पास कुछ चीज़ें पॉजिटिव दिख रही हैं तो सत्ता जो है यूं ही चली आएगी। सत्ता, लोग आपसे बीजेपी से नाराज़ हैं इसलिए ऐसा नहीं कि आपको सत्ता में बैठा देंगे। इस रियलिटी को पहचानना होगा आपको। ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे जो, जो ग्रास रूट लेवल पे काम करना पड़ेगा। राजस्थान में भी वही हुआ।
स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में उस तरह की स्ट्रेंथ नहीं दिखी।
हम्म।
एक इंडिविजुअल एफर्ट जो हुड्डा परिवार का था, हुड्डा साहब का था, वो ज़्यादा दिख रहा था बनस्पत पार्टी का एफर्ट। वही मैं कहना चाह रहा हूँ कि वो ऑर्गेनाइजेशन में वो स्ट्रेंथ पैदा करनी होगी कि लोग कमिटेड तरीके से पार्टी के लिए काम करें, इंडिविजुअल जो इंटरेस्ट के लिए काम न करें। जो मध्य प्रदेश में वही हुआ था, मध्य प्रदेश में कमलनाथ का इंडिविजुअल इंटरेस्ट था चीफ मिनिस्टर बनना, अपने बेटे को जितवाना, जैसे लोकसभा में भी उन्होंने किया।
बिल्कुल। जी जी।
उसी तरह से जो गहलोत साहब का भी कहा जाता है कि वो
और अच्छे नेता कांग्रेस ने इस वजह से खो दिए सचिन।
इस वजह से, इस वजह से जो यंग लीडरशिप है वो निराश होकर, चाहे सिंधिया साहब हों चाहे सचिन पायलट किनारे होकर बैठे हुए हैं, सिंधिया साहब ने छोड़ दिया अपना।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
आप देखिए उत्तर प्रदेश में जो है कुछ नेता जो उधर की तरफ चले गए, आप ईस्टर्न यूपी के एक नेता हैं वो वो हैं, ईस्टर्न यूपी में भी कुछ नेता उनके साथ में चले गए और, और मैं देखूंगा कि वेस्टर्न यूपी में भी जितिन प्रसाद वगैरह कांग्रेस में उस समय वो Rahul Gandhi के साथ यंग लीडरशिप जो काउंट होती थी उसमें साथ में।
हम्म हम्म। बगल में बैठते थे लोकसभा में ज्योतिरादित्य सिंधिया तो बगल में बैठा करते थे और देखिए उनको वो चीजें नहीं मिली हैं और जब पार्टी ने में उन्हें अपना भविष्य नजर नहीं आया तो वो छिटक के चले गए और ऐसा ही कुछ तोड़ने की कोशिश शैलजा के साथ भी की गई थी।
जी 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 जी। तो इस तरह जी इस तो इस तरह जो शैलजा ने, शैलजा कुमारी शैलजा ने बहुत मैच्योर तरीके से जो है इसमें देखा जाए तो उनकी बहुत मैच्योरिटी दिखी। उन्होंने पार्टी हित के लिए जो है अपना मुंह नहीं खोला। उन्होंने शुरू में ज़रूर इच्छा जाहिर की कि मुझे जो है मैं राज्यसभा में रह चुकी हूँ, लोकसभा में भी मैं रिप्रेजेंट कर चुकी हूँ स्टेट को, और वो वो चाह रही थी कि जो विधानसभा चुनाव लड़ना चाह रही थी उनको चुनाव लड़ने दिया जाता तो शायद तस्वीर दूसरी होती, क्योंकि वो तो अल्टीमेट डिसीजन जो है अल्टीमेटली जो है पार्टी लीडरशिप को लेनी थी, दिल्ली में डिसाइड होना था।
और सीएम के लिए वो लड़ना भी चाह रही थी विधानसभा चुनाव। बिल्कुल।
लेकिन वो मौका न दिया जाना भी एक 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 तरह से पार्टी में जो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है उसमें उसमें एक तरह से देखा जाए एक तरफा हो गया।
हम्म। हम्म।
वहाँ सेंट्रल लीडरशिप को जो स्ट्रांग तरीके से ऐड एक्ट करना चाहिए था, जो आज Rahul Gandhi जी कह रहे हैं, वो शायद उस समय उन्होंने एक्ट किया होता तो ये आज की तस्वीर दूसरी होती। जी।
और जिस तरह से अब वो आगे आए हैं और उन्होंने जिस तरह से साफ-साफ संदेश आज की मीटिंग में दे दिया है कि आप अब अपनी हित को जरा साइड कीजिए और पार्टी हित को आगे कीजिए, तो आपको क्या लग रहा है इसका असर थोड़ा महाराष्ट्र पे या दूसरे राज्यों में जो चुनाव होने जा रहा है उस पर दिखाई देगा?
ये देख तो उसमें उसमें मैं कह रहा हूँ कि देखिए उसमें इस तरीके से होगा कि जो लोगों के इंडिविजुअल इंटरेस्ट हैं उस पे Rahul Gandhi को ही एक्ट करना है कि वो जो है थोड़ा सा तटस्थ तरीके से लोगों के हितों को किनारे करके, इंडिविजुअल इंटरेस्ट को किनारे करके पार्टी के इंटरेस्ट को आगे करें।
हम्म। हम्म।
तो उसमें थोड़ा सा उन्हें जो है एक तरह से रूड होना पड़ेगा। जो जो कुछ लीडर्स, आप सभी को सभी को खुश नहीं रख सकते हैं, क्योंकि क्योंकि इस समय जो है अगर देखा जाए तो अगर अगर BJP के खिलाफ गुस्सा है लोगों में, लोग प्राइस राइज, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सब मुद्दे हैं, किसानों का मुद्दा है, ये सब कई जगहों पे मुद्दे हैं।
हर किसी को खुश नहीं रखा जा सकता है, है ना?
आप देखेंगे कि अगर हम लोग महाराष्ट्र की बात करें, वहाँ के बहुत सारे ज्वलंत मुद्दे हैं।
बिल्कुल।
तो उन सब चीज़ों पे अगर आप एक साथ जो आपके अलायंस पार्टनर हैं, जैसे वहाँ पर जो शिवसेना कह रही कि मेरी पार्टी के जो है यानी उद्धव ठाकरे को सीएम का फेस बना दिया जाए, तो उस पर कितना लोग तैयार, अगर वाकई वो उनकी उतनी पॉपुलैरिटी है, वो दिख रही है, तो उनको सीएम फेस बनाए। मतलब मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि जो पॉलिटिकल रियलिटी है उसको उसको पहचान के वो अगर आगे बढ़ते हैं तो बेहतर होगा, या फिर कह दिया जाए यूनानिमस डिसीजन हो जाए कि साहब हम लोग उसके बाद ही, जैसा पवार साहब ने कहा कि हम लोग जो है इलेक्शन के बाद ही डिसाइड करेंगे, तो इस तरह की चीज़ें बिल्कुल साफ होनी चाहिए, तभी भी जो जो गठबंधन धर्म है वो बेहतर धर्म से निभाया जा सकेगा।
तो गठबंधन धर्म को बेहतर निभाने के लिए Rahul Gandhi को थोड़ा और समझ के और और एग्रेसिव होके और पार्टी के बड़े नेताओं को सुनना तो ज़रूर है, लेकिन उतना ही सुनना है जिससे पार्टी का हित गड़बड़ ना हो। ऐसे और सवाल आपको क्या जानना है, इसके लिए हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में आके बताएं और देखते रहिए India.com.
धन्यवाद।